हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ईस्टर्न रेलवे का तरफ से आपका जो लेटेस्ट अपडेट आ रहा है Railway Apprentice को लेकर, ठीक है, वो उसके बारे में देखेंगे। और इसमें बात करेंगे तो दोनों सेशन का आपका अपडेट आना यहाँ पे शुरू हो गया है। प-, सबसे पहले बात करेंगे तो आपका 23-24 का भी अभी दो डिवीजन का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का अपडेट आया है। इसके साथ साथ आपका 22-23 का भी अपडेट आया है, जो आज की इस वीडियो में हम लेटेस्ट अपडेट जो है कवर करने वाले हैं। और इसके साथ साथ आपको फाइनल Cutoff भी बताएंगे कि जो लेटेस्ट अपडेट आ रहा है उसका फाइनली फाइनल कितना Cutoff है, उतना Cutoff पे आपका ईस्टर्न रेलवे में ज्वाइनिंग का प्रोसेस यहाँ पे शुरू किया गया है। तो अब और छात्रों को इंतजार नहीं करना पड़ेगा ईस्टर्न रेलवे के रिगार्डिंग, यहाँ पे प्रोसेस ऑलरेडी डिपार्टमेंट की तरफ से शुरू किया जा चुका है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले जितने कैंडिडेट चैनल पर फर्स्ट टाइम आए सब्सक्राइब नहीं किए, फटाफट करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि रेलवे से रिलेटेड सारा का सारा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देखने को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया, जरूर जरूर वहाँ पर ऐड हो जाएगा ताकि हर तरह का लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर शेयर किए जाते हैं। सभी देख रहे हैं पार्टिकुलर डिपार्टमेंट की तरफ से जो कैंडिडेट को यहाँ पे लेटर भेजा जा रहा है ज्वाइनिंग के रिगार्डिंग, उसके बारे में बात करेंगे। इसके साथ साथ कितने परसेंट पर ज्वाइनिंग हो रहा है वो फाइनल Cutoff भी आगे बताएंगे। तो स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ प्रोसेस को समझते जाइएगा। तो ये लेटर है, ये जो सेकंड राउंड जो लेटर है वो कैंडिडेट को भेजा जा रहा। फर्स्ट राउंड, अ, में बात करेंगे तो 18 तारीख के, अ, डेट में लेटर डिस्पैच हुआ था और सेकंड राउंड के डेट में अगर बात करेंगे तो आप सभी देख रहे हो 22 जनवरी के डेट में यहाँ पे लेटर डिस्पैच हो रहा है डिपार्टमेंट की तरफ से, ठीक है। पर्सनल डिपार्टमेंट जमालपुर रेल इंजन कारखाना जमालपुर, ठीक है, जमालपुर लोकोमोटिव वर्क्स जमालपुर, जिसमें आपका यहाँ पे सेशन देख लीजिए 22-23 सेशन का, जैसा कि हमने वीडियो की शुरुआत में भी आपको बताया। ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, यहाँ पे आपका सीरियल नंबर मिलेगा, नेम और फादर नेम, एट आपका पूरा एड्रेस, पोस्ट ऑफिस और पुलिस स्टेशन, डिस्ट, और यहाँ पे स्टेट आपका देखने को मिलेगा। यहाँ पे पिन कोड वगैरह सारा आपका डिटेल देखने को मिलेगा। और आपको यहाँ पे देखिए कहाँ से लेटर भेजा जा रहा है, तो chief workshop manager eastern railway Jamalpur की तरफ से आपका 22-23 के ज्वाइनिंग के लिए यहाँ पे प्रोसेस जो है शुरू किया जाता है। बेसिकली ईस्टर्न रेलवे में होता क्या है कि यहाँ पे दो सेशन को एक साथ लेके चला जाता है। एक सेशन जैसे ही अगला आगे बढ़ेगा तो पिछला सेशन को भी एक स्टेप आगे यहाँ पे डिपार्टमेंट लेकर चलता है। तो दो सेशन यहाँ पे एक साथ चलता है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए 23-24 सेशन का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का अपडेट आया, तब जाके 22-23 सेशन का यहाँ पे ज्वाइनिंग का प्रोसेस डिपार्टमेंट शुरू किया। तो एक स्टेप यहाँ पे 23-24 आगे बढ़ा, तो एक स्टेप आपका 22-23 भी यहाँ पे आगे बढ़ा। तो इस तरह करके आपको डिपार्टमेंट की तरफ से ईस्टर्न रेलवे का अपडेट देखने को मिलता है। अब बात करेंगे कि कितना सीरियल नंबर तक आ चुका है, कौन सा ट्रेड का आया है, कितना Cutoff जा रहा है, उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले थोड़ा सा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट पे एक नजर देख लीजिए कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको अपने साथ लेकर जाना है और कब बुलाया जा रहा। तो जितने कैंडिडेट को इस तरह का लेटर प्रोवाइड हो रहा उन सभी कैंडिडेट को यहाँ पे 12 फरवरी 2024 से पहले पहले तक जाके डिपार्टमेंट में रिपोर्ट कर देना है। कहाँ रिपोर्ट करना है तो देख लीजिए, At Eastern Railway locomotive works at Jamalpur, ठीक है, जिसमें मुख्य डॉक्यूमेंट आपका है मैट्रिक एवं आईटीआई का एडमिट कार्ड, मार्कशीट सर्टिफिकेट, यहाँ पे डॉक्यूमेंट हो गया। उसके बाद आपको मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट लेके जाना है ईस्टर्न रेलवे के फॉर्मेट में, जो हम हर वीडियो में बोलते हैं कि आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, नहीं तो सीधे गूगल पे जाके टाइप करना है PROFIT STUDY डॉट इन, वहाँ पे आप सारा परफॉर्मा जाके डाउनलोड कर सकते हैं। आधार कार्ड, पैन कार्ड आपको लेके जाना है, चार पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राफ आपको लेके जाना है। और एक बात याद रखिएगा कि यहाँ पे जो आपको बताया गया है चेकबुक और यहाँ पे बैंक पासबुक, ये मैंडेटरी है, ये हंड्रेड परसेंट कंपलसरी है सभी छात्रों के लिए। तो जिसके पास मान लीजिए चेक नहीं है वो फटाफट डियर जाके चेक अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि ईस्टर्न रेलवे जमालपुर में चेक को बहुत ही वरीयता दिया जाता है। और पिछले सेशन में ऐसा देखा गया था कि चेक बुक ना होने के कारण बहुत सारे कैंडिडेट का ज्वाइनिंग यहाँ पे कंप्लीट नहीं हो पाया था, इसीलिए हम सभी कैंडिडेट से आग्रह करेंगे कि चेक बुक फटाफट करके बनवा लीजिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हम बात करेंगे तो आपको करंट ईयर का लगेगा S T S C O B C certificate आपको लेके जाना है, चाहे आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हैं, S T S C O B C जिस भी कैटेगरी से हैं, एस डी ओ लेवल का आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट कम से कम होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे छात्र का यहाँ पे उलझन रहता है कि सर हम कौन सा लेवल का बनाए, तहसील से बनाएंगे तो चलेगा कि नहीं चलेगा। तो यहाँ पे क्लियर आपको बता दिया गया है कि कम से कम एसडीओ लेवल का आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट ज्वाइनिंग के टाइम आपको कार्ड सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, जो रेलवे के फॉर्मेट में होना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट में होना चाहिए, ठीक है। ये सारा टर्म एंड कंडीशन दिया गया है, तो आप इसे रीड कर लीजिएगा। यहाँ पे भी देखिए आपका बाईस एक दो हज़ार चौबीस के डेट में लेटर जो है प्रोवाइड किया जा रहा है। अब हम बात करते हैं कि Cutoff कितना गया और कितना सीरियल नंबर तक आपका ज्वाइनिंग का प्रोसेस यहाँ पे हो चुका है। तो जैसा कि आप सभी देख रहे हो, फाइनली आपका बाईस तेईस का जो ज्वाइनिंग का Merit List आया था, फाइनल ज्वाइनिंग का Merit List, ठीक है। एक बात याद रखिए कि आपका बाईस तेईस का है, तेईस चौबीस समझने का गलती मत करिएगा, आपका बाईस तेईस का है, तेईस चौबीस का भी लीलू और हावड़ा का डीवी का अपडेट है, धीरे धीरे करके सबका आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आपका सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस के डेट में जो फाइनल Merit List है रिलीज किया गया था ईस्टर्न रेलवे कोलकाता की तरफ से, जिसमें बात करेंगे तो यहाँ पे total number of shortlisted candidate देख लीजिए। जमालपुर में अगर सिर्फ बात करेंगे तो यहाँ पे टोटल छह सौ सड़सठ सीट था, जिसमें नौ सौ अंठानवे कैंडिडेट को डीवी के लिए बुलाया गया था, पर यहाँ पे डीवी में सिर्फ तीन सौ इक्यावन कैंडिडेट प्रेजेंट हुए और तीन सौ पचास कैंडिडेट उसमें से सूटेबल पाए गए, एक कैंडिडेट को रिजेक्ट कर दिया गया और तीन सौ सत्रह सीटें टोटल अभी भी खाली है, ठीक है। इसमें कोई भी आपका सेकंड डीवी का Merit List रिलीज नहीं किया जाता है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं कि इसमें Cutoff कितना जा रहा। देखिए Cutoff के बारे में बात करेंगे तो हालांकि प्रीवियस वीडियो में हम Cutoff के बारे में बात नहीं किए थे, तो थोड़ा सा आपको इसमें हम Cutoff बता देना चाहेंगे कि पर्टिकुलर कितना कितना परसेंट गया था प्रीवियस सेशन में, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे बात करें तो अभी हम जमालपुर का देख रहे हैं और यहाँ पे फीटर का अगर हम Cutoff के बारे में बात करें, क्योंकि अभी सबसे पहले देख लीजिए कि कितना सीरियल नंबर तक आपका ज्वाइनिंग का यहाँ पे जो प्रोसेस है वो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट की तरफ से लेटर जो है वो सभी कैंडिडेट को मिल चुका है। तो देखिए हमारे पास जो रिकॉर्ड है उसके अकॉर्डिंग अगर यहाँ पे हम बात करेंगे तो आपका जो है सीरियल नंबर यहाँ पे देख सकते हैं दो सौ बाईस तक यहाँ पे सभी कैंडिडेट को ज्वाइनिंग लेटर भेजा जा चुका है। ध्यान से समझिएगा, दो सौ बाईस सीरियल नंबर तक सभी कैंडिडेट को यहाँ पे जो ज्वाइनिंग लेटर वो भेजा जा चुका है और दो सौ में अगर कौन सा ट्रेड आता है तो यहाँ पे देखिए वेल्डर ट्रेड आपके सामने आता है और डिपेंड करता है कि लोकेशन के ऊपर भी। ईस्टर्न रेलवे जमालपुर के आसपास जिसका भी होम होगा उनको लेटर जल्दी प्रोवाइड हो जाएगा और जिसका थोड़ा सा दूसरे स्टेट में होगा उनका लेटर आने में थोड़ा सा समय लगेगा। तो आप लोग को बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, बहुत जल्द आपके घर तक लेटर जो है यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे 222 तक आ गया है। टोटल कितने कैंडिडेट हैं तो टोटल यहाँ पे लगभग लगभग अगर आप बात करोगे तो साढ़े तीन सौ के आसपास आपको टोटल कैंडिडेट देखने को मिलेगा। देखिए जमालपुर में टोटल आपका साढ़े तीन सौ कैंडिडेट है, तो दो सौ बाईस तक तो पहुंच गया है, बस आपका डेढ़ सौ के आसपास जो यहाँ पे डेढ़ सौ नहीं, वही लगभग आपका सत्तर के आसपास और बचा हुआ लेटर, वो भी आपका उम्मीद है कि एक दो दिन में आपके घर तक पहुंच जाएगा। तो कंटिन्यू पोस्ट ऑफिस को आप भी जाकर विजिट करके देख सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं कि थोड़ा सा Cutoff के बारे में एक नजर देख लेते हैं कि पार्टिकुलर बाईस तेईस में कितना परसेंट Cutoff गया था। देखिए इलेक्ट्रीशियन के बारे में अगर आप बात करिएगा तो इलेक्ट्रीशियन का जो Cutoff यहाँ पे गया था आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ओबीसी के अंतर्गत जो सिलेक्शन हुआ था वो आपका सेवेंटी सेवन पे हुआ था। ठीक है ना, इसके बाद अगर आप ईडब्ल्यूएस में देखिएगा तो 83 पे हुआ था और अनरिजर्व में अगर आप देखिएगा तो 86 पे हुआ था। ये पार्टिकुलर आपका 22-23 का हम देख रहे हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं कि भैया फीटर का कितना गया Cutoff. चलिए फीटर का भी आपको दिखा देते हैं। तो फीटर का अगर बात करेंगे, हालांकि फीटर में बहुत सारे कैंडिडेट को यहाँ पे ज्वाइनिंग के लिए बुलाया गया है, तो फीटर का अगर बात करेंगे तो ईडब्ल्यूएस में आपका 74.83, ओबीसी में आपका 80.22, एसटी में बात करेंगे तो 80.37 और यहाँ पे अगर बात करते हैं नेक्स्ट आपका ईडब्ल्यूएस एससी में बात करते हैं तो आपका यहाँ पे 83.71% पर पर्टिकुलर कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। ठीक है, उसी तरह करके आप मैकेनिस्ट या का यहाँ पे देख लीजिएगा, मैकेनिक डीजल का देख लीजिएगा और यहाँ पे टर्नर का देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं वेल्डर का, तो चलिए वेल्डर का कितना गया एक बार वेल्डर का आप लोगों को दिखा देते हैं ताकि किसी कैंडिडेट के मन में किसी भी तरह का कोई भी सवाल यहाँ पे ना बचे। वेल्डर का बात करेंगे तो ईडब्ल्यूएस में जो वेल्डर का Cutoff गया था sixty three point six two, ST में बात करेंगे तो 65.19 और वहीं पे अगर बात करते हैं एसटी के बाद ओबीसी में, तो ओबीसी में आपका 69.92 पे आपका यहाँ पे फाइनल Cutoff बना था और एससी में बात करेंगे तो 76.07 ये आपका फाइनल Merit List का Cutoff है जो पार्टिकुलर डीवी के बाद यहाँ पे आता है ज्वाइनिंग का Cutoff. ठीक है, तो धीरे धीरे करके आप सभी अपना नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस विजिट करिएगा। आप समझ लीजिए कि इस मंथ के एंड तक आपका ज्वाइनिंग लेटर आपके हाथ में हंड्रेड परसेंट है कि पहुंच जाएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी इसी तरह का लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि पल पल का अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।